मेरे कई सारे व्यूअर्स के आ, मुझे अक्सर ये फ़ोन पे शिकायतें रहती हैं कि सर आप मोस्टली जो है वो एक मिडिल क्लास फैमिली के अकॉर्डिंग ही आप पैक बताते हैं और मिडिल क्लास फैमिली के अकॉर्डिंग ही आपके पैकेज होते हैं और आप जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं वो भी मिडिल क्लास फैमिली के अकॉर्डिंग ही होते हैं। कुछ दुकानदार भाई हैं जो बिजली के बिल से परेशान हैं, जिनका लोड बहुत कम है, या कुछ लोग ऐसे लोग भी हैं जिनके यहाँ पे लाइट ही नहीं है, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो बिजली के बिलों से परेशान हैं, उनको एक फिक्स चार्ज के नाम पे एक बहुत ज़्यादा अमाउंट देना होता है, जबकि उनका बिजली का कंजप्शन बहुत कम होता है। तो उनके लिए कोई सॉल्यूशन बताइए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि nexus का 195 बायफेशियल जो मॉड्यूल है वो आप किन किन एप्लीकेशंस में यूज कर सकते हैं, कितना उसकी कैपेसिटी है, कितनी आप बैटरी बैंक चार्ज कर सकते हैं, घर का क्या क्या लोड चला सकते हैं, कितने रुपए का है, कहाँ मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मैं हूं Deepak Chaudhary, solar expert award holder by PHDS India, और आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब भी करें। एक निवेदन और मैं आप लोगों से करना चाहता हूं कि जो आप लोगों की इंक्वायरीज होती हैं या आप लोगों का ये शिकायत रहती है कि सर फ़ोन नहीं उठता है, उस लो उन भाइयों को मैं ये निवेदन करना चाहता हूँ कि कृपया सुबह दस बजे से शाम छः बजे तक आप फ़ोन करें। हमारे जो नंबर्स हैं वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ पे चार पाँच छः नंबर आपको मिलेंगे, ईमेल एड्रेस मिलेगा, आप ईमेल कर सकते हैं या आप आ, सीधा कॉल कर सकते हैं, और सभी नंबर व्हाट्सएप पे अवेलेबल हैं। आपकी जो भी क्वेरी है वो आप व्हाट्सएप पे भी छोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जो ऐसे दुकानदार भाई हैं जिनका सिर्फ एक फ़ैन का लोड है कि भाई एक फ़ैन उनको दिन भर चलाना है और शाम को पाँच बजे से उनको लाइट चलानी है, तीन चार लाइट चलानी है, या कोई डीसी का उनके यहाँ कूलर लगाना है, गर्मी में चलना है, और उनको ये करना है कि उनके पास छत भी नहीं है अपनी, कि भाई छत भी या फिर वहाँ पैनल चोरी का खतरा है, तो उन लोगों को क्या करें? तो उन लोगों के लिए जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो है nexus का 195 बायफेशियल मॉड्यूल। अब इस मॉड्यूल की जो खासियत है वो ये है कि इस मॉड्यूल को अब केवल आपका एक मॉड्यूल ही आपके 100 से लेके 120 एच की बैटरी को चार्ज कर सकता है। ये पैनल इतना कैपेबल है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि 100 से लेके ये जो है 120 एच की बैटरी को चार्ज करेगा। इसका मतलब ये है कि आप लोग दिन भर अपना एक फ़ैन चला सकते हैं, जो आपका छत वाला फ़ैन होता है, तो आप दिन भर उस फ़ैन को चला सकते हैं। शाम को चार से पाँच बजे के बाद में आप सात आठ नौ बजे तक आप दो लाइट जला सकते हैं। ये है। अब चूँकि ये एक मॉड्यूल है और इसका जो साइज़ है वो साइज़ भी बहुत ज़्यादा बिग नहीं है, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, इसको पर डे आप उठा के बाहर रख सकते हैं। हमारे कई सारे ऐसे यूज़र्स हैं जिन लोगों ने इस तरह के कोई स्टैंड बनवाए हुए हैं, तो वो क्या है, स्टैंड उन्होंने बाहर अपनी शॉप के बाहर फिक्स करा दिया है। जब सुबह में अपनी शॉप आके खोलते हैं तो वो अपना पैनल उठा के उस स्टैंड पर प्लेस कर देते हैं और उसके बाद में उन दिन भर उनका फ़ैन चलता रहता है और शाम को उनकी लाइट जलती रहती है। शाम के टाइम जब भी अपनी दुकान बढ़ाते हैं तो दुकान बढ़ाने के टाइम पे अपना पैनल को उठा के रख देते हैं।
तो उन लोगों के लिए ये सबसे बढ़िया पैक है और सबसे बजट में है। करीब नौ हज़ार रुपये के आसपास का ये मॉड्यूल है। और इस मॉड्यूल की सबसे अच्छी बात यह है कि आपको 100-100 वाट के दो पैनल अगर आपको लेने हैं या आप डेढ़ डेढ़ सौ वाट के दो पैनल लेने हैं आपको, तो आपको वो नहीं लेना, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आपका सिंगल एक पैनल में ही आपके डेढ़ डेढ़ सौ वाट के दो पोली पैनल के बराबर की एनर्जी आपको एक सिंगल पैनल से मिल जाएगी। तो ये इसका सबसे बढ़िया एडवांटेज है। जैसे कुछ लोग ऐसे हैं कि उनके घर में कोई बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं है, मोबाइल चार्ज होना है, बच्चे टीवी देखते हैं, टीवी देखना है, एक फ़ैन चल जाए उनका, शाम को लाइट जल जाए, बच्चे पढ़ लें। एक बैटरी है उनके पास में, ट्रैक्टर वाली कोई बैटरी उन लोगों ने रखी है, या कई बार लोग मारुति वाली बैटरी के नाम से जानते हैं, चौबीस एच या पैंतीस एच तक की बैटरी को, वो वाली बैटरी है, वो चार्ज करनी है, तो उसके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। एक पैनल आप लीजिए, दिन भर आपका फ़ैन भी चल जाएगा, आपकी पैंतीस एम्पियर की बैटरी शाम को फुली चार्ज आपको मिल जाएगी और शाम के टाइम आप बैटरी से अपना फ़ैन चला सकते हैं और अपना लाइट जला सकते हैं। तो अब एक आपका ये सवाल होगा कि सर अब इस पैनल को हम यूज किस तरह करेंगे? तो उसको यूज करने का बहुत आसान सा तरीका ये है कि इसके जो प्लस और माइनस दो वायर आ रहे हैं, उन दोनों वायरों के बीच में और बैटरी के बीच में आप एक कंट्रोलर लगा दीजिएगा। 12 वोल्ट का आप कंट्रोलर आप ले लीजिए, 10 एम्पियर, बीस दस एम्पियर तो कम से कम रखिएगा कंट्रोलर को, और 10 से 50 एम्पियर के बीच में आप कोई भी पी डब्ल्यू एम कंट्रोलर आप ले सकते हैं। आप चाहें तो एम पी पी डी कंट्रोलर भी ले सकते हैं। और आपको जो पैनल से जो वायर आ रहे हैं वो आपको कंट्रोलर में लगाने हैं और कंट्रोलर से दो वायर जो हैं वो आपको बैटरी में लगाने हैं। अब उसका फ़ायदा ये होगा कि आपकी बैटरी ओवरचार्ज नहीं होगी और अगर आपको कोई डायरेक्ट लोड, कोई डीसी लोड आपको डायरेक्ट चलाना है पैनल से, तो आप डायरेक्ट पैनल से ना चलाएं उसको। आप जो कंट्रोलर में जो लोड के लिए निकले रहते हैं, दो जो एस टी फोर निकले रहते हैं, आप वहाँ पर लगा के, उनके पॉइंट्स पे लगा के आप अपना डीसी लोड भी डायरेक्ट चला सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग कोई भी, जैसे कुछ लोगों को मैंने देखा है कि घर के बाहर अपने या शॉप के बाहर एक पैनल लगा लेते हैं, डायरेक्ट फ़ैन उससे चलाते रहते हैं, तो एक गलत तरीका है, वो फ़ैन भी आपका ख़राब हो जाएगा और आपकी बैटरी भी ख़राब हो जाएगी। तो अच्छा तरीका ये है कि अगर आपको कोई डायरेक्ट लोड भी चलाना है तो आप वाया कंट्रोलर के थ्रू आप उसको चलाएं। जो प्राइस है वो लगभग नौ हज़ार रुपये के आसपास है और इसमें जो ट्रांसपोर्टेशन चार्ज है वो एक्स्ट्रा रहता है। जैसे कि मैं अपनी सभी वीडियोस में बताता हूँ कि हमारे जो भी सारे प्रोडक्ट्स हैं, जो भी आपको वेबसाइट पे आपको प्रोडक्ट हैं मिलेंगे और आप कोई भी प्रोडक्ट हमारा वेबसाइट से डायरेक्ट बाई कर सकते हैं, उसका जो भी ट्रांसपोर्ट चार्ज रहेगा वो एक्स्ट्रा रहेगा, जो एज एक्चुअल रहेगा। हम लोग टू पे कर देंगे या ट्रांसपोर्टर का आपके लिए फ़ोन आ जाएगा कि भाई इतने रुपये का आपको चार्ज लगना है। इस वाले मॉड्यूल को बाई करने के लिए आप नियर अबाउट में आपके हमारे डीलर डिस्ट्रीब्यूटर हैं, लगभग 19 स्टेट में हम लोगों का डीलर डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क आज की डेट में है। तो आप अपने नियर अबाउट में डीलर डिस्ट्रीब्यूटर फाइंड करने के लिए हमें जो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं उन पर आप व्हाट्सअप करें, अपनी जगह का नाम भेजें। जो आपके नियर अबाउट में जो डीलर डिस्ट्रीब्यूटर है उसका नंबर हम लोग आपको व्हाट्सअप कर देंगे। अगर नहीं है तो आपको मना कर देंगे कि सर आपके आसपास में कोई हमारा डीलर डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है, आप डायरेक्ट वेबसाइट से बाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। अगर आपको लगता है कि मैं किसी और अमेंडमेंट की आवश्यकता है या आपकी कोई आप फीडबैक हमें देना चाहते हैं तो कृपया आप कमेंट बॉक्स में लिखें।
और अगर आपका कोई पर्टिकुलर कोई टॉपिक है कि जिस टॉपिक पे आप चाहते हैं कि मैं वीडियो आप लोगों को दूं, तो आप वो भी उसमें लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। और अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब करें। और अब आप पूरा ये वीडियो देखिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो आप देख रहे हैं nexus का 195 बायफेशियल मॉड्यूल, ये 12 वोल्ट का मॉड्यूल है और कंपनी की जो पैकिंग है वो फाइव प्लाई की पैकिंग है, जो कि फर्स्ट अपीयरेंस जो है बहुत अच्छा उसका फील हो रहा है। कंपनी के जो सर्टिफिकेशंस हैं वो सब इसके जो पैक पैकिंग बॉक्स है उस पर प्रिंटेड हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं आई ए एफ सर्टिफाइड है कंपनी, इंटरनेशनल रिकमेंडेशन फॉर्म से सर्टिफाइड है। I S O आईजेक्स से है, I S O nine thousand zero two thousand fifteen है। इसके अलावा आई ई सी सर्टिफाइड है कंपनी। तो ये सब कंपनी के सर्टिफिकेशंस जो इसकी पैकिंग बॉक्स है उस पर दिए गए हैं। उसके ऊपर ये कंपनी ने इसको रैप रोल किया है। अब आपको अनबॉक्स करके दिखाते हैं कि अंदर से जो मॉड्यूल है वो किस तरह का है। बेसिकली आपकी लैंग्वेज में इसे 12 वोल्ट का पैनल बोला जाता है। 12 वोल्ट मत का जो जनरल आमतौर पे हम लोग इस्तेमाल करते हैं 12 वोल्ट का पैनल, उसकी जो वीओसी होती है वो करीब 18 से लेके और 24 वीओसी तक के पैनल्स जो हैं वो 12 वोल्ट के पैनल में काउंट किए जाते हैं। बेसिकली 12 वोल्ट से मतलब है कि 36 सेल का ये मॉड्यूल होता है। और अगर हम लोग डायरेक्ट किसी अपनी बैटरी को हमें चार्ज करना है, एक सिंगल बैटरी को हमें चार्ज करना है, तो उसके लिए हम एक कंट्रोलर की हेल्प से और इस वाले पैनल को यूज करते हैं। एक पैनल लगाया हमने, उसके बीच में एक कंट्रोलर लगाया और कंट्रोलर लगाने के बाद में हम लोग जो है अपने बैटरी को अपनी को चार्ज कर लेते हैं। या कंट्रोलर की हेल्प से हम लोग कोई डायरेक्ट हमें लोड भी चलाना है, कोई फ़ैन है हमारा डीसी या कोई डीसी कूलर है तो उसको भी हम लोग चला लेते हैं। तो अभी आप ये अनबॉक्सिंग देख रहे हैं। तो ये कंपनी का लोगो है nexus solar का। इसके अलावा बारकोड दिया हुआ है 195 बायफेशियल और आगे इसका पैनल का जो है वो बारकोड है। आप बारकोड की हेल्प से आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं कि जो बारकोड लगा है सेम उसी नंबर का पैनल है।
सेल फिंगर्स हैं। सेल फिंगर से जो करंट होता है वो ये बस वायर के थ्रू मन बस जो मेन बस वायर है हमारा उसमें जाके कलेक्ट होता है पीछे जो हमारा जंक्शन बॉक्स होता है उसके अंदर। और नंबर ऑफ़ सेल्स की हम लोग बात करें तो नंबर ऑफ़ सेल्स में आप देखेंगे कि ए वन टू थ्री फोर ये चार सेल हैं इसके अंदर, जो चार सेल की रो है और ये नाइन सेल जो हैं ये वर्टिकली हैं। तो टोटल नंबर ऑफ़ पैनल्स जो जो नंबर ऑफ़ सेल्स हो जाते हैं हमारे पास में वो हो जाते हैं थर्टी सिक्स। अब इसको हम घुमा के देख लेते हैं मॉड्यूल को। तो ये इस पे एक ये जंक्शन बॉक्स है, खोलो इसको। जो चार्ज होता है वो जंक्शन बॉक्स में आके कलेक्ट होता है। ये आप देख रहे हैं दो डायोड लगे हुए हैं ताकि ये रिवर्स करंट प्रोटेक्शन के लिए डायोड लगाए जाते हैं। और इसके अलावा जो आप वाइट देख रहे हैं सिलिकॉन है, सिलिकॉन से इसको पूरी तरीके से चिपकाया गया है। और ये जो है हमारा ये ये प्लस है और ये हमारा माइनस है। यहाँ पे आप कोई भी अपना फोर एम एम या सिक्स एम एम का वायर आप सोल्ड कर सकते हैं और अपना करंट यहाँ पे ले सकते हैं। पीछे से अगर हम लोग देखेंगे तो अपीयरेंस जो है वो बढ़िया है, चूँकि बायफेशियल मॉड्यूल है और बायफेशियल मॉड्यूल की खासियत ये होती है कि दोनों तरफ से वर्क करता है, दोनों साइड से ही काम करेगा। इसका प्रैक्टिकली डेमो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो अभी आपको इसका मैं एक टेस्टिंग भी दिखाता हूँ।
ये कौन सा देखिए nexus ये?
ये एक वोल्ट मीटर है हमारा, ये वोल्ट पर सेट कर दिया गया है। और ये जो आप देखेंगे ये बिल्डिंग के अंदर है, बिल्डिंग इतनी अंदर है हमारी, और ये बिल्डिंग के अंदर रखा हुआ है मॉड्यूल, जहाँ पे कोई डायरेक्ट सनलाइट नहीं है, केवल रिफ्लेक्टिव लाइट आ रही है। तो आप देखेंगे, लगा के देखो, 15 वोल्ट, मतलब 15 वोल्ट का जनरेशन ये अभी भी कर रहा है बिल्डिंग के अंदर। अभी इसको अगर हम सीधा कर दें, मॉड्यूल को सीधा कर दें, तो सीधा करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। अगर हम लोग इसको सीधा कर देते हैं तो सीधा करने के बाद में हमारे कितने वोल्ट हो जाएंगे, सिक्सटीन वोल्ट। That mean कि चूँकि पैनल थोड़ा सा आप उस फ्रंट में भी आ गया है, अगर हम पूरा इसको गिरा देंगे तो लगभग 15 वोल्ट, जिसका मतलब है कि ये पैनल जो है वो पैरेलली दोनों साइड वर्क करता है। और लो लाइट में भी आप देख रहे हैं कि 16 वोल्ट पैनल के अंदर जनरेशन हो रहा है। अभी एक सेम कंपैरिजन में मैं आपको दूसरा एक मॉड्यूल दिखाता हूँ। या अगर एक सेम दूसरे किसी मॉड्यूल को हम लोग इसी तरह उल्टा करके रख देते हैं तो उसका जनरेशन क्या रहेगा। अब आपको वोल्ट में इसका दिखाता हूँ, लो मुझे दिखाओ।
अगर सेम कंडीशन में हम लोग टेस्ट करते हैं तो वहाँ पे ये थ्री वोल्ट रह जाता है नॉर्मल मॉड्यूल। तो और हमने ये सेम मॉड्यूल को अब हम Bifacial के साथ में एक बार टेस्ट करते हैं, उल्टा करके दिखाऊँ। तो 14.8 वोल्ट, मतलब कि पाँच फाइव टाइम्स ज़्यादा हो जाता है। सीधा कर दो। तो ये एक नॉर्मल पोली मॉड्यूल है, जैसे आप देख रहे हैं। ये मैंने।